नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज तैंतीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी? वर्तमान में ये गवर्नमेंट जॉब में है और आपके कुछ शब्दों के लिए मैं आपका धन्यवाद करना चाहूँगा। इन्होंने मुझसे कहा कि आपकी वीडियोस काफ़ी अच्छी होती है, काफ़ी मोटिवेटेड होती है, जिसको देख के मुझे काफ़ी एनर्जी भी मिली और अपने लाइफ से बहुत सी बातें मैंने टैली की जो मेरे लाइफ में कम्प्लीटली मिली। तो धन्यवाद, आप हमारे वीडियोस को फॉलो कर रहे हैं और उन सभी के लिए हमारा धन्यवाद जो हमारे वीडियो को फॉलो कर रहे हैं और हमारी बातों को सुन के अपने जीवन पे करने का प्रयास कर रहे हैं। मैं दिल से उन लोगों का धन्यवाद करना चाहूँगा। और अगर आपको फ़ायदा हो रहा है हमारी बातें सुन के या आपको कुछ अच्छी चीज़ें समझ में आ रही हैं तो आप कमेंट ज़रूर करें ताकि इसको देख के और भी लोग जान पाएँ कि जो मेरे द्वारा जानकारी दी जाती है वो बहुत सही है और बहुत मायने में आप लोग के लिए फ़ायदेमंद है। दूसरी चीज़, इनका ये गवर्नमेंट जॉब में है तो फिर मैंने इनके हथेली को देखा और मैं कभी भी किसी भी क्लाइंट का अगर हाथ मंगाता हूँ या देखता हूँ तो मैं उनसे कहता हूँ आप चुप रहो, पहले मेरी बातें सुन लो, मैं आपको क्या बताने का कोशिश कर रहा हूँ। अगर मेरी बातें सही हुई तभी आप मेरे पर ट्रस्ट करो, नहीं तो क्यों करोगे आप? सिंपल साइकोलॉजिक है। तो मैं सभी को यही चीज़ बोल के रोकता हूँ। तो मैंने भी इनको बताया कि आपकी जिस वर्ष में इनकी नौकरी हुई थी एग्जैक्टली वो वर्ष बताया गया हमारे द्वारा, और जब जब जो जो तरक्की इन्होंने जीवन पर किया था वो सारी चीज़ें हमारे द्वारा बताई गई। तो अब यही बताएंगे सही है या गलत, तो वो सही थी। तो अभी इनके प्रश्न थे कि गुरुजी मुझे लाइफ लाइन थोड़ी डिस्टर्ब लगती है, इसकी क्या वजह है, पहली चीज़, और स्वास्थ्य कैसा रहेगा और आगे कितने पैसे कमा पाऊंगा। ऐसे तो इन्होंने प्रॉपर्टी वगैरह बना लिया, वो तो मुझे इनके हथेली से दिख ही गया, वो तो इनके हथेली पर ही था। काफ़ी शानदार हथेली है आपकी, सरकारी क्षेत्र में ये है भी, सरकारी जॉब कर भी रहे हैं और आगे के भी तरक्की के काफ़ी अच्छे खासे योग है। व्यापारिक दृष्टिकोण से चीज़ों को समझना चाह रहे थे कि कुछ अभी इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं बड़ा, तो क्या उसके चांसेस हैं, तो ज़रूर चांसेस हैं और आप कर भी सकते हैं क्योंकि आपकी हथेली वाकई लाजवाब है। तो पहले आपके प्रश्नों पर चलता हूँ। तो इनके प्रश्न थे कि लाइफ लाइन में डिस्ट्रैक्शंस मुझे लग रही है, तो टेंशन मत लो, लाइफ लाइन में कोई डिस्ट्रैक्शंस नहीं है आपकी। और ये जो एज है ना आपकी लाइफ लाइन की, ये भी आपकी पचहत्तर प्लस की एज है, यहाँ तक उसके बाद आपकी मंगल रेखा क्या खूबसूरत मंगल रेखा, तो कहाँ कोई टेंशन होने वाली है। ऐसे भी इंसान को जीवन मरण के विषय में तो सोचना ही नहीं चाहिए। दूसरा, आपकी हथेली पर अल्प आयु के कोई भी योग नहीं है, कोई भी कुछ बोले तो टेंशन नहीं लेना, डरना नहीं है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। जिंदगी अच्छी है बिना किसी राहु लाइन के साथ है, तो डर क्यों रहे हैं, कोई चिंता नहीं है, मस्त जीवन रेखा आपकी।
दूसरा, व्यापार में धन लाभ कर सकता हूं कि नहीं? तो देखिए, एक व्यापार के योग आपके हथेली पर डेवलप कर रहे हैं, आपकी बुद्ध रेखा अच्छी डेवलप कर रही है। और फिलहाल इनके 33 वर्ष की आयु, इनकी fateline तो चमकदार, जानदार, मजेदार, जबरदस्त है। ये भाग्य रेखा नॉर्मल भाग्य रेखा है ही नहीं। सरकारी क्षेत्र से धन लाभ के योग भी थे आपके हथेली पर, और जिंदगी भर भाग्य रेखा अच्छी जा रही है, और जीवन रेखा पर कुछ प्रगति के योग तो बने हुए हैं आपके हथेली पर, ये देखो कंप्लीटली। तो ये 30 वर्षों के बाद की ही प्रगति के योग बने हुए थे और कंटिन्यू आपकी चल रही है। ये देखो 40 वर्ष तक तो कंप्लीटली आपकी चल रही है और कंटिन्यू आपकी जीवन रेखा स्मूथ है। तो तरक्की पे आप जा सकते हैं बिना किसी राहु लाइन के साथ। तो ईश्वर का आशीर्वाद तो आपको मिला ही मिला है, तो ईश्वर को धन्यवाद दीजिए, आपको उन्होंने बहुत बड़ा चीज़ दिया आपके हथेली के माध्यम से। दूसरी चीज़ आपकी सूर्य रेखा बेहतरीन है, एक सोर्स ऑफ इनकम रहता है और प्रॉपर्टी तो ऐसे लोग बना ही लेते हैं, ये तो कंफर्म है, ये तो कंफर्म है। हथेली राजयोग कारक है, गद्देदार अवस्था मौजूद है। प्रारंभिक समय में थोड़ा स्ट्रगल रहा होगा, कुछ धोखा वोखा मिला होगा, तो ये बृहस्पति के निर्बल अवस्था की वजह से थी। बट हथेली ही इतनी जानदार थी ना आपके कि 23-24 में तरक्की तो मुझे दिखी गई थी आपके जीवन पर, और वो तरक्की तो आपकी हुई ही हुई होगी। तो ये इनके क्वेश्चंस थे जिसका मैंने उत्तर किया। अभी इनके हथेली पर बनने वाले कुछ पॉजिटिव अवस्थाओं के विषय में बताऊंगा, फिर इनका जनरल एनालिसिस शुरू होगा, चीज़ों को दिखाया जाएगा, स्पष्ट रूप से क्लियर किया जाएगा। तो सबसे पहले हथेली गद्देदार है, ये बहुत नॉर्मल है। स्ट्रांग जीवन रेखा बिना किसी राहु लाइन के साथ, तो ये एक आशीर्वाद ही मिला होता है आपको ईश्वर से। स्ट्रांग माइंड रेखा, स्ट्रांग हार्ट लाइन, साफ सुथरा हथेली और क्या संतुलित रेखा, जबरदस्त सुई की तरह मक्खन भाग्य रेखा। व्यक्ति को भाग्य का साथ तो मिलता ही मिलता है और जबरदस्त सूर्य रेखा हथेली पर मौजूद, मतलब लाइफ में तो कोई टेंशन ही नहीं, एक तरक्की हो गई आपकी, फिर धीरे धीरे आप आगे बढ़ रहे थे और भाग्य रेखा में इतना जानता कि वो आपको धन कमाई दे रहा था आपकी जिंदगी पर। स्ट्रांग एक रेखा और जो आपकी भाग्य रेखा से मिल रही है, एक सूर्य रेखा और बनते हुए नजर आ रही है। स्ट्रांग बुद्ध रेखा मतलब पॉजिटिव योग ज्यादा है आपके हथेली पर। और लाइन ऑफ एजुकेशन इतनी अच्छी है कि ऐसे लोग को बेसिक नॉलेज की बहुत समझ होती है, और मेरे साथ जितने व्यक्ति जुड़े हुए हैं ना वो बहुत समझदार हैं, वो अच्छे अथॉरिटी पोस्ट पर हैं बहुत से लोग, और लोगों को हमारी बातें समझ में आती है क्योंकि इनको समझ सकती बहुत अच्छी होती है इनमें। और कौन सही बोल रहा है कौन गलत बोल रहा है आप खुद डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, आप खुद उस चीज़ को समझ सकते हैं, इसमें कोई समस्या वाली बात नहीं है। तो ये इनके कुछ खूबसूरत योग थे, बाकी और भी अच्छे योग हैं उसको भी मैं बताऊंगा आपको। तो अभी मैं इनके हथेली का जनरल एनालिसिस शुरू करूंगा, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करूंगा, ईच एंड एवरी लाइंस के विषय में आपको जानकारी मिलेगी। तो वीडियो को देखिए, सीखिए, समझिए और आपने जीवन पर लगा के देखिए कि आपके जीवन पर वो चीज़ें सटीक बैठ रही हैं कि नहीं। और अगर आपको कुछ कन्फ्यूजन्स है, कुछ प्रॉब्लम है, कुछ लाइंस के विषय में समझने में परेशानी आ रही है, तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। तो इनकी जो स्क्वायरिस हथेली है, ये बड़ी ज़बरदस्त है। तो व्यक्ति बहुत महात्माकांक्षी होते हैं, अपने कार्य को बड़े ईमानदारी से करते हैं, नो डाउट। और जिद्दी किस्म के इंसान होते हैं, मूलतः ग्रहों में स्ट्रेंथ है, गद्देदार अवस्था मौजूद है। तो व्यक्ति को राज्यों की प्राप्ति होती है, मतलब 65%। इसका मतलब कि जिंदगी बड़ी मस्त बीतनी है, ना तो कोई प्रॉब्लम था ना कोई प्रॉब्लम होगा। ये तो पहली चीज़ हो गई। स्वास्थ्य को लेकर इनका एक प्रश्न था, वो मैं क्लियर करूंगा जब जीवन रेखा पे आऊंगा, निश्चिंत रहे आप, और डरने की एकदम ही आवश्यकता नहीं है। गुलाबी हथेली है तो धन को अट्रैक्ट करती ही करती है। फिर देखिए इनके तले पर थंब, तो स्ट्रांग थंब, स्ट्रांग व्यक्तित्व, मतलब खतरनाक और जबरदस्त इच्छा शक्ति और कुछ हल्के से कमजोरी। ऐसे में क्या होता है ना कि इंसान को थोड़ा सा भी प्रॉब्लम हो जाए ना स्वास्थ्य के रिगार्डिंग या फाइनेंशियल लॉस कभी कभार हो जाए तो इंसान बहुत जल्दी पैनिक हो जाता है। तो ये लाइंस ये तो बता ही देती है हमें। तो पैनिक होने की आवश्यकता नहीं है, इतनी ज़बरदस्त आपकी भाग्य रेखा है कि आपको दिक्कतें नहीं आएंगी। इच्छा शक्ति प्रबल है, तर्क शक्ति अच्छी है, डिजायर्स के बहुत अच्छे योग हैं, तो व्यक्ति बहुत डिजायरेबल होते हैं। इनकी जो सोच होती है ना वो लोगों से हटके होती है, अलग होती है। ये हमेशा चाहते हैं कि मैं कुछ एक्स्ट्रा करूं और मैं कुछ ऐसा करूं जिसको लोग देखें, जाने। थोड़ा मेहनती कश हथेली है, आपको मेहनत तो करना पड़ेगा लाइफ पर आगे बढ़ने के लिए, और किसको नहीं करना पड़ता, ये भी एक बात है। और ज़बरदस्त यवाकृति, तो व्यक्ति को जब सपोर्ट की आवश्यकता है इनको सपोर्ट तो ज़िंदगी पर मिल ही जाना, इसमें कोई डाउट नहीं है। स्ट्रांग थंब है आपका, स्ट्रांग व्यक्तित्व का परिचय करा रहा है ये थंब। फिर देखिए समझदारी के लोभ, ये तो ज़रूरत से ज़्यादा अच्छी है, मतलब बहुत शानदार समझदार व्यक्ति हैं आप, बहुत समझदार व्यक्ति हैं, अपने कार्य को हमेशा ही समझदारी से करते हैं और कोशिश करते हैं कि सब चीज़ को सोच के समझ के करूं। और जब आप इतना बारीकी से काम करते हैं और आपके हथेली पर राहु लाइन नहीं होती है तो गलती करने के चांसेस भी कम होते हैं। और खड़ी लाइन्स मौजूद तो दिमाग से तो से तो तेज है ही थे, वो तो आपकी माइंड रेखा बता रही है, ये तो दिल से बहुत अच्छे होते हैं, बहुत अच्छे, मतलब दिल में किसी के प्रति कोई गलत भावना नहीं, कोई गलत भावना नहीं। अपने काम पर ध्यान देते हैं, ईमानदारी से काम करते हैं। और जब आप ईमानदारी से काम करेंगे ना तभी आप जीवन में उस हाइट तक पहुंच पाएंगे जिसकी आप उम्मीद कर रहे हैं। तो ईमानदारी तो सबसे पहली होनी चाहिए, जो ईमानदार नहीं है वो इंसान ही नहीं है मेरे ख्याल से। तो ज़बरदस्त आपकी खड़ी लाइन हथेली पर मौजूद इंसान दिल से बहुत अच्छे होते हैं, नो डाउट। और इनकी बृहस्पति फिंगर हल्की छोटी सन फिंगर बड़ी की समय ही आ रहा है, समझ में आ रही है मैं थोड़ी ये इधर हो गई ना, इधर मतलब शिफ्ट कर गई, तो इसलिए आपको लग रहा है छोटी, बट ये बड़ी होगी। तो ये सन फिंगर आपकी हिम्मत को दर्शा रही है, बृहस्पति आपकी धार्मिक आस्था और कंजूस प्रवृत्ति के इंसान हैं आप। कैलकुलेटिव प्रवृत्ति आपकी रहेगी, इसका मतलब ऐसे लोग नियमित रूप से अपनी ज़िंदगी को जीते हैं, बेफजूल के खर्च में दिमाग नहीं लगाते, कोशिश करते हैं कि कम ही खर्च हो तो ज़्यादा बेटर है, और अपने ऊपर करेंगे लेकिन दूसरे के ऊपर नहीं करते, और करना भी नहीं चाहिए, क्या ज़रूरत है। हाँ, कोई ज़रूरत में है, कोई किसी को सहायता चाहिए तो वो कर दो, लेकिन फालतू के पैसे यूजलेस के सलाह उड़ाने में भी कोई समझदारी थोड़ी है। तो ये लोग कैलकुलेटिव तरीके से ज़िंदगी को जीते हैं। और ये बुध फिंगर छोटी रहने की वजह से व्यक्ति प्रारंभिक समय में लापरवाह ज़रूर रहते हैं। ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम रहती है इन लोगों में। कुछ स्मरण शक्ति में प्रॉब्लम आ सकती है, कुछ भूल सकते हैं, याददाश्त में कुछ थोड़ी सी प्रॉब्लम आ सकती है। ये प्रारंभिक समय में ज़्यादा देखने को मिलती है, लेकिन अब की वो समय चली गई, अब आपका समय बढ़िया है, तो बस टेंशन खत्म करो। कोई चीज़ें ऐसी फालतू की बातें माइंड में नहीं रखनी है, जो आपको काम करने जाओ तो आपके दिमाग में वो हमेशा आए, इसीलिए कोई टेंशन नहीं है। बुध फिंगर आपकी अच्छी है और ये हल्की टिंड करे तो बिजनेस प्रॉस्पेक्टस चीज़ों को समझा रही है। प्रारंभिक समय में दिक्कत था, वो चीज़ें मैंने प्रेडिक्शन किया भी था आपकी अर्ली ज़िंदगी को लेके, और अभी के लिए तीस वर्षों के बाद की इसकी स्थिति बहुत अच्छी रहती है, कोई दिक्कत नहीं होता, क्योंकि बुध माउंट आपका प्रबल है। अब देखिए इनके बृहस्पति, यहाँ से कुछ लाइंस थोड़ा धोखा के योग को बढ़ा देती है। मतलब प्रारंभिक समय में ना कुछ लाइफ में सर्टेनिटी नहीं रहती, मतलब लगता है कि सही चलेगी कि नहीं चलेगी, कुछ अड़चने आती रहती हैं, सक्सेस पाने में थोड़ा दिक्कत होता है, ये प्रॉब्लम रहती है इस वजह से। लेकिन ये 25 के बाद तो बहुत ही कमाल की हो गई थी, इंसान को कोई दिक्कत ही नहीं होती ज़िंदगी पर, ज़िंदगी बड़े मजे में बीत जाती है इन लोगों की, ज़्यादातर परेशानी देखने को नहीं मिलती है। स्ट्रांग स्क्वायर बन रहा है तो एक टीचर के प्रोफेशन को और हाई अथॉरिटी पोस्ट की तरफ भी ये सारा करा रही थी। व्यक्ति की तरक्की होती है, तरक्की का योग भी था। बृहस्पति है साफ सुथरा, अपने काम पर ध्यान देना, कंसंट्रेट करना, अपने कार्य क्षेत्र को बढ़ाने के लिए ही हमेशा सोचना, ऐसे लोगों की यही मानसिकता होती है। फालतू के बात विवाद इधर उधर फलना ढिकाना, इन चीज़ों में इंटरेस्टेड नहीं होते हैं। यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति मेहनती मेहनत का फल इनको मिल जाएगा। जिंदगी के लास्ट तक सैटर्न रेखा ने दिया बहुत ही उम्दा साथ, और सरकारी क्षेत्र से धन लाभ के योग की तरफ ये बखूबी इशारा करा रही थी। एक लाइन आपकी और बन रही है जो कि यात्राएं, दूर की यात्राएं जिंदगी पर हो सकती है। हो सकता है कि विदेश की कुछ यात्राएं बने और कुछ सुखद यात्राएं बनने के चांसेस बन रही हैं। लाइन ऑफ एजुकेशन अच्छी है, ये आपकी इंटेलिजेंस लेवल को दर्शाते हो, ये बहुत ही शानदार है। व्यक्ति काफ़ी इंटेलिजेंट होते हैं, अपने कार्य को बड़े समझदारी बड़े बारीकी से करते हैं। अब फिर भी लोग मुझसे पूछ सकते हैं कि गुरुजी मेरे हथेली पर भी है लेकिन मैं धोखा क्यों खाता हूं? क्योंकि आपकी बृहस्पति खराब हो सकती है, आपकी राहु लाइन हो सकती है, आपकी माइंड रेखा में डिस्ट्रैक्शंस हो सकती है, आपकी हार्ट लाइन में प्रॉब्लम्स हो सकती है, आपकी फिंगर में समस्याएं हो सकती है, आपके हथेली पर मोल हो सकता है, आपकी डिस्ट्रैक्शंस आपके जीवन रेखा पर कंटिन्यू बेसिस पर बने हो सकते हैं, आपकी fateline अच्छी नहीं हो सकती है, आपकी fateline मोटी हो सकती है। कहने को हजार सी बातें हैं, बिना देखे बता पाना बहुत मुश्किल है। इसीलिए अगर आपको कुछ डाउट्स लग रहा है तो आप दिखा लीजिए, कोई गलत जानकारी नहीं मिलेगी, ये मेरी गारंटी है। फिर देखिए इनके पैतृक संपत्ति का मध्यम स्तर यह सात, फिर सूर्य रेखा बहुत बढ़िया है, तो एक सोर्स ऑफ इनकम जिंदगी पर डिपेंड इंडिकेट करा ही रही थी। ऐसे व्यक्ति का एक सोर्स ऑफ इनकम तो रहता ही रहता है, और आगे चल के कुछ प्रॉपर्टी का सुख की तरफ भी इशारा करा रही थी जो कि उच्च स्तरीय होगी। तो उन्होंने घर भी ले लिया, प्रॉपर्टी भी खरीद लिया। इनके प्रश्न था कब उस पर मकान बना सकता हूं मैं, तो 36 के बाद के बहुत ही अच्छे योग हैं आपके हथेली पर। तो व्यक्ति की भाग्य से बन जाती है, और भाग्य रेखा जब इतनी पतली हो ना तो फिर ना तो मैं टेंशन लेता हूं ना मैं टेंशन देता हूं, सीधी बात है। ऐसे लोग की ज़िंदगी पर दिक्कतें नहीं आती, फालतू का टेंशन दे के ठग विद्या करने वाला हिसाब किताब तो हमारा रहा ही नहीं है, कभी नहीं। वो कुछ लोग ऐसे होते हैं ना कि वो लोग बोलते हैं कि ये करा लो, यज्ञ करा लो, फलना करा लो, ये करा लो, ढिमका करा लो, मतलब इससे क्या हो रहा है? इससे कुछ भी नहीं होता। जो इंसान आगे बढ़ने वाला होता है वो बढ़ ही जाता है। कुछ अगर आपको माइनर प्रॉब्लम्स लग रहे हैं हथेली पर तो उसके लिए उपाय दे दीजिए, लेकिन फिर वही बात आती है कि आपकी जब एजुकेशन ही गलत हुई है तो आप किसी को क्या सही सजेशन दोगे, किसी को क्या आप बताओगे? सीधी से एक बात है, तो वो बहुत मायने रखता है। सन बहुत अच्छा है आपका, तो इंसान को नेम फेम चाहिए, नेम फेम ये कमाते ही कमाते हैं अपने ज़िंदगी पर। बुद्ध भी अच्छा है, बुद्धि विवेक से कार्य करने वाले हैं। अब खड़ी लाइन से हैं तो बहुत इंटेलिजेंट, ऐसे लोग की इंटेलिजेंस लेवल जो होती है ना ये हद से ज़्यादा होती है। लोग बहुत तेज़ तर्राक होते हैं, अपने काम को बड़े तेज़ी से करते हैं, कहीं छोड़ के कहीं छोड़ दो इनको, आप कहीं से पैसा कमा लेंगे, इतने तेज़ होते हैं। और बिजनेस प्रोस्पेक्टस से चीज़ें अच्छी समझ में आ रही है। मंगल अच्छा एनर्जेटिक है, बहुत एनर्जी है। और इनका प्रश्न था स्वास्थ्य को लेकर। देखिए अगर आपकी स्वास्थ्य की परेशानी होती है, अगर आपकी स्वास्थ्य की परेशानी होती है तो उसके सीधी सीधी वजह आप होंगे, क्योंकि आपकी हथेली पर वैसी कोई डिस्ट्रैक्शंस नहीं थी, आपके द्वारा लापरवाही की गई होगी जिसके वजह से आपको स्वास्थ्य की परेशानी होगी। अगर कुछ आपको स्वास्थ्य की परेशानी हो भी आपकी ज़िंदगी पर तो उसका प्रॉपर केयर आप कर सकते हैं और क्योरेबल आपकी प्रॉब्लम है, ये मैं गारंटी लेता हूँ, क्योंकि आपकी मंगल बहुत शानदार है। ये लोग बहुत डेडिकेटेड हिम्मती होते हैं, ये लोग अगर प्रयास करें तो अपने किसी भी प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। हल्की सी कोई प्रॉब्लम इनको आ रही है और वो प्रॉब्लम भी मैं इशारा कर देता हूँ यहाँ पर शुक्र। आपने अगर मेरी पहले की वीडियो देखी है तो मैं विचार करता हूँ और बताता हूँ कि यहाँ से अगर शुक्र में आपको दबाव दिख जाए तो डायबिटीज़ के योग बनते हैं। ये आप मेरी पिछले की वीडियोस देख लीजिए, कहीं ना कहीं किसी ना किसी वीडियोज़ में हमारे द्वारा ये बातें बताते हुए ज़रूर मिल जाऊँगा मैं। तो इस चीज़ के लिए आपको ज़रूरी है कि आपको प्रॉपर अपना ध्यान देना, केयर करना, इसकी काफ़ी ज़रूरत है आपको। बाकी मंगल बहुत अच्छा है तो इंसान ओवर पराक्रमी होता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। फिर देखिए इनके हथेली पर चंद्रमा, स्ट्रांग चंद्रमा, पैसे की फ्लो अच्छी बनी रहती है। कुछ यात्राएं हैं, ऐसे तो बहुत ज़्यादा यात्राएं नहीं रहती इस केस में, लेकिन कुछ एक आध आधा आपका बड़ा यात्रा आपकी ज़िंदगी पर हो सकता है। चंद्रमा अच्छा है तो पैसे की फ्लो नो डाउट बहुत अच्छी रहती है ज़िंदगी पर, नो डाउट। स्ट्रांग फिशनुमा आकृति, तो इंसान की आकस्मिक धन लाभ और ये आपकी fateline के साथ दिख रही है हमें। तो आकस्मिक धन लाभ की स्थिति को ये बता रहा है इंसान को कम इन्वेस्टमेंट में ज़्यादा फ़ायदा मिलने के बहुत चांसेस हैं। एक आपकी जीवन रेखा के साथ भी अटैच्ड हो रही है, यहाँ पर से ये मिल जाएगी, आप जीवन रेखा के लिए टेंशन लो ही मत, ये यहाँ से मिल जाएगी, नहीं भी मिलेगी ना तो यहाँ से देखो एक मंगल रेखा इसको कवर अप कर दी। मंगल रेखा आपकी दोहरी जीवन रेखा का कार्य करती है। अगर आपके हथेली पर जीवन रेखा नहीं हो, टूटी हो, फूटी हो, तो मंगल रेखा की तरफ ध्यान दे दो, अगर वो एग्जैक्ट होगी तो कहाँ कोई टेंशन है, कोई टेंशन नहीं है, जबरदस्त।
फिर देखिए इनकी शुक्र, स्ट्रांग शुक्र शादी के बाद की भाग्योदय, मनी के बहुत अच्छे लाइंस, तो प्रॉपर लग्जरी का सुख आपको मिलेगा, उसके योग भी आपके हथेली पर हैं और कुछ स्क्वायर्स वगैरह बने हुए हैं। प्रारंभिक समय कुछ स्ट्रेस रहता है, लेकिन लग्जरी सुख बहुत शानदार और शुक्र मैक्सिमम केस में अच्छा है, तो व्यक्ति की ज़िंदगी अच्छी बीत जाती है। लेकिन यहाँ से दबाव बना, शुक्र गुप्त परेशानी की तरफ इशारा कराता है, तो कहीं ना कहीं जो आपको प्रॉब्लम हुआ है वो उसके तरफ भी इशारा करा रही है। तो बस प्रॉपर केयर करें, एक्सरसाइज वगैरह करें, दिक्कतें नहीं आएंगे, क्योंकि आपकी प्रतिरोधक क्षमता अच्छी है, बीमारी से लड़ने की क्षमता आपकी अच्छी है। अगर आप केयर अभी भी नहीं करेंगे तो मेरा कुछ नहीं लेंगे, तो उसको करिए, कोई दिक्कत नहीं होगा, कोई मेडिकेशंस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। फिर देखिए कुछ आपकी यहाँ पर खड़ी लाइन से मौजूद है, तो लग्जरी का सुख मिलेगा। टेंशन्स बहुत लेते हैं ऐसे इंसान, बहुत जल्दी पैनिक हो जाते हैं, बहुत जल्दी। लेकिन फिर मंगल अच्छा है तो चीज़ों को मैनेज करता है, लेकिन कितना करेगा, तो पैनिक होने की आवश्यकता नहीं है, ज़िंदगी है, ऊपर नीचे चलता रहता है, इतना क्यों सोचना, बस अपने काम पर ध्यान देना, आगे बढ़ना, आगे बढ़ोगे ही बढ़ोगे आप। और बाकी इनकी देखो तो स्क्वायर्स बनी हुई, दो दो स्क्वायर्स है, तो व्यक्ति को प्रॉपर्टी का सुख मिलता है। जबरदस्त मंगल रेखा, जबरदस्त जीवन रेखा, दीर्घायु जा ही रही है। अगर एक आध साल आपका आयु कम हो जाता है तो वो आपकी गलती से ही है। मैं बार बार इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आपकी बुध फिंगर छोटी है और आपकी टेंशन लेने के योग ज़्यादा अच्छे हैं, और आप लापरवाह हो, आलसी हो, तो वो मत करो, ये आपकी ज़िंदगी पर परेशानी कर सकती है। बाकी आपकी ज़िंदगी में कोई टेंशन नहीं है। प्रारंभिक समय से प्रगति थी और कुछ आगे भी आपकी चालीसवें वर्ष तक तो प्रगति मुझे दिख ही रही है। और जीवन रेखा मस्त मक्खन, कोई टेंशन नहीं। माइंड रेखा जबरदस्त, दिमाग के भी बहुत बली, हार्ट लाइन क्या बेहतरीन, बैलेंसिंग डिस्टेंस तो इसको कहते हैं, क्या संतुलित इंसान है आप, मतलब जबरदस्त। पैसे कमाना है आपको, वो आप कमाओगे कमाओगे, ये कन्फर्म है। ऐसे व्यक्ति बहुत पैसा कमाते हैं अपनी ज़िंदगी पर, बहुत पैसा। तो माइंड रेखा, हार्ट लाइन में कोई दिक्कत नहीं, जीवन रेखा मस्त और भाग्य रेखा तो क्या ही बोलूँ, मज़ेदार है, देख के ही मज़ा आने वाला बात है, एकदम सुई की तरह पतली और ज़िंदगी के लास्ट तक। और मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग छत्तीस के बाद का आपका प्रॉपर्टी बन जाएगा, जो आप घर बनाने का प्लान कर रहे हैं। चंद्र से एक लाइन और एक सूर्य रेखा का ब्रांच बन रहा है, यहाँ पर हो सकता है भाग्य रेखा से जुड़े, हो सकता है सूर्य रेखा से जुड़े। बाकी सूर्य रेखा बहुत प्रबल और बुध रेखा अच्छी खासी मौजूद हो रही है, तो व्यापार कर सकते हैं। मनी ट्रायंगल बड़ा जबरदस्त बनाया है ये, तो व्यक्ति को धन की दिक्कतें नहीं होती, पैसे कमाते हैं। टूटी टूटी बुध रेखा हल्की हेल्थ की तरफ इशारा करा रही है हमें, तो थोड़ा केयर करने की आपको आवश्यकता जरूर है। तो ये था इनके दले का पूर्णतः विश्लेषण। एक चीज़ और छूट गया, यहाँ पर से देखो तो दो इनके ट्रायंगल बने हुए, इसको क्रॉस भी आप कह सकते हैं। तो दो मूल का ट्रायंगल आपके भाग्य को भी बल को इंक्रीज कर रहे हैं, आपके हार्ट लाइन और माइंड रेखा के बल को भी इंक्रीज कर रहे हैं। तो कोई टेंशन वाली बात नहीं, कोई दबाव, कोई टेंशन मैं नहीं देख पा रहा आपके हथेली से। तो ये था इनका हथेली का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे हस्त रेखा दिखाकर सही जानकारी पाना चाहते हैं तो हमारा watsap number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।